Establishment का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Establishment का अर्थ होता है स्थापना। स्थापना का मतलब होता है किसी चीज़ को स्थापित करना, यानी किसी चीज़ को शुरू करना। जैसे कि मान लीजिए कोई कॉलेज या स्कूल है, वो जिस दिन शुरू हुआ या पहला बार उसकी जिस दिन नींव रखी गई तो उसको स्थापना करना कहते हैं। संस्थापन, संस्थापन का मतलब हो कोई संस्थान बनाना। प्रतिष्ठान, स्थान, अधिष्ठान, नींव या स्थापन, यानी कि सब चीज़ों का लगभग एक ही मतलब है, किसी चीज़ को शुरू करना या किसी चीज़ को स्थापित करना, यानी कि किसी चीज़ को तैयार करना। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि होटल एक आरामदायक और अच्छी तरह से संचालित प्रतिष्ठान है, तो आप कहेंगे the hotel is a comfortable and well run establishment. The hotel is a comfortable and well run establishment. या अगर आप ये कहना चाहें कि ब्रिटिश सत्ता परिवर्तन को स्वीकार करने में बहुत धीमी है, तो आप कहेंगे the British establishment is very slow to accept change. The British establishment is very slow to accept change. अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।